New tax regime आने के बाद टैक्स सेविंग एंड प्लानिंग करनी थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स हो गई है, क्योंकि अब हमारे पास ऑप्शंस बहुत सारे हो गए हैं। न्यू रेजीम भी है और ओल्ड रेजीम भी है। तो इस एपिसोड में हम दोनों रेजीम्स में कैसे मैक्सिमम टैक्स सेव कर सकते हैं ये देखने वाले हैं, और किस salary bracket में कौन सी रेजीम बेटर रहेगी इसका भी मैं आपके साथ एक चार्ट शेयर करने वाला हूं। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि हमारी ऐप आने वाली है। मेरा और मेरी टीम का ऐसा मानना है कि इस ऐप से इन्वेस्टिंग काफ़ी सिंपल हो जाएगी। ऐप के लिए आप साइन अप कर सकते हैं for discounts and early access. Link नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस एपिसोड में हम एक एग्जाम्पल लेके चलेंगे एक सैलरीड पर्सन का जिसकी सैलरी 15 से 16 लाख रुपए है, और क्या इतनी इनकम में टैक्स जीरो भी किया जा सकता है, जानने की कोशिश करेंगे। हम दोनों ही रेजीम्स को कंपेयर करेंगे, ओल्ड रेजीम और न्यू रेजीम को, कि आखिर कितनी सैलरी तक टैक्स को जीरो किया जा सकता है। अब ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है कि हर कोई अपना टैक्स जीरो कर पाएगा, क्योंकि ये डिपेंड करेगा हमारी पर्सनल सिचुएशन पे। इस एपिसोड में हमारा मेन पर्पस रहेगा कि हमें सारे टैक्स सेविंग ऑप्शंस पता चल जाएं दोनों रेजीम्स में, जिससे हम अपना मैक्सिमम टैक्स सेव कर सकें। तो हम लाइन बाय लाइन एक्सेल में कैलकुलेशन करेंगे दोनों ही रेजीम्स में। चलिए पहले हम एक चार्ट देखते हैं कि आखिर किस salary bracket में कौन सी रेजीम बेटर रहेगी tax saving point of view से। तो देखिए, आप जैसे इस चार्ट में देख सकते हैं, लेफ्ट हैंड साइड पे हमने टैक्सेबल इनकम प्लॉट की है, यानी कि आपकी जो भी टैक्सेबल इनकम बनती है वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, और टॉप में आप टोटल कितने टैक्स डिडक्शंस क्लेम कर रहे हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इन दोनों ही चीजों के इंटरसेक्शन पे आप देख सकते हैं कि आपके लिए न्यू रेजीम बेटर है या फिर ओल्ड रेजीम बेटर है। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी की 7.5 लाख की सैलरी है, यानी कि टैक्सेबल इनकम है, और उसने कोई भी डिडक्शन नहीं करे हैं, तो इसका मतलब उसके लिए न्यू रेजीम बेटर हो जाती है। लेकिन अगर वो लेट से 1.62 लाख तक के डिडक्शंस क्लेम कर लेता है, यानी कि वो सेविंग्स कर लेता है या फिर दूसरे एग्जेम्पशंस क्लेम कर लेता है, तो उसके लिए दोनों ही ओल्ड रेजीम और न्यू रेजीम बेटर हैं। लेकिन वहीं पे अगर उसने 1.87 लाख तक के डिडक्शंस क्लेम कर लिए तो उसके लिए ओल्ड रेजीम बेटर हो जाती है। तो इस हिसाब से आप अपने टैक्स स्लैब के हिसाब से यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि आपके लिए ओल्ड रेजीम बेटर है और न्यू रेजीम बेटर है। और यहाँ पे इनफैक्ट मैं आपको बता देता हूं, अगर बाई चांस आप हायर टैक्स ब्रैकेट में आते हैं, let's say आप 20% या 30% के टैक्स ब्रैकेट में आते हैं, तो आपको डिडक्शंस बहुत सारी क्लेम करनी होगी। आप जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप 15 लाख से ऊपर के ब्रैकेट में हैं तो आपको 3.75 लाख से ज्यादा के डिडक्शंस क्लेम करने पड़ेंगे। और यहाँ पे हम एक और पैटर्न देख सकते हैं, जैसे ही हमारे इनकम लेवल्स बढ़ते हैं तो हमें यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा टैक्स डिडक्शंस क्लेम करने पड़ेंगे, तभी हमारे लिए ओल्ड रेजीम बेटर होगी, अदरवाइज न्यू रेजीम बेटर होगी। न्यू रेजीम इसलिए बेटर होगी क्योंकि वहां पे हमारे जो टैक्स रेट्स हैं उनके रेट्स काफी कम है रिलेटिव टू ओल्ड रेजीम। और ओल्ड रेजीम में हालांकि टैक्स रेट्स ज्यादा हैं, लेकिन वहां पे हमारे पास इन्वेस्टमेंट ऑप्शन से ज्यादा हैं, तो हम अगर टैक्स डिडक्शन से ज्यादा क्लेम कर लेते हैं तो ओल्ड रेजीम हमारे लिए बेटर हो जाती है। तो मैं चाहूंगा कि आप इस चार्ट को जरूर यूज करें, आपको आइडिया लग जाएगा कि आपके टैक्स डिडक्शंस कितनी है और आपका salary bracket कितना है, उस हिसाब से आपके लिए न्यू रेजीम या फिर ओल्ड रेजीम बेटर रहने वाली है। तो ये तो बात हो गई कि हमें टैक्स डिडक्शंस और अपनी सैलरी के हिसाब से न्यू रेजीम और ओल्ड रेजीम कैसे सेलेक्ट करनी है।
लेकिन अब एक और इंपॉर्टेंट सवाल आ जाता है कि ये जो हम टैक्स डिडक्शंस की बात कर रहे हैं, ये हम मैक्सिमम कैसे क्लेम कर सकते हैं ओल्ड रेजीम में और न्यू रेजीम में। तो इसके लिए चलते हैं हम अपने दूसरे कैलकुलेटर में। तो यहाँ पे मैंने ये एक Tax Saving Calculator बनाया हुआ है ओल्ड रेजीम के लिए भी और न्यू रेजीम के लिए भी। पहले हम ओल्ड रेजीम की बात कर लेते हैं। यहाँ पे हमने एक एग्जाम्पल लिया है कि अगर किसी की टोटल सैलरी यानी कि एनुअल सीटीसी, जिसे हम कॉस्ट टू कंपनी कहते हैं, जिसके बेसिस पे ज्यादातर कंपनीज सैलरीज देती हैं कॉर्पोरेट एम्प्लॉइज को, तो अगर किसी का एनुअल सीटीसी लेट से 16 लाख रुपए है तो उसके हिसाब से करीब 50% बेसिक सैलरी होती है। नए रूल्स के हिसाब से मिनिमम 50% बेसिक सैलरी रखनी होती है। तो यहाँ पे हमने अज्यूम किया है मिनिमम 50% बेसिक रखी है, तो यहाँ पे 8 लाख करीब हमारी बेसिक सैलरी हो जाती है। उसके बाद अब ध्यान से देखिएगा कि हमारे पास कौन कौन से एग्जेम्पशंस आते हैं। सबसे पहला एग्जेम्पशन हमारे पास यहाँ पे आता है ईपीएफ ऑफ एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन। अब देखिए, जैसे ही हम एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड की बात करते हैं, यहाँ पे हमारे पास दो पार्ट्स आ जाते हैं। एक होता है एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन, एक होता है एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन। ज्यादातर लोग समझते हैं कि ये जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन है ये तो हमारे सीटीसी से अलग है। जी नहीं, ये आपके सीटीसी से अलग नहीं होता है। सीटीसी में से ही आपके दोनों पोर्शन डिडक्ट होते हैं। और यहां पे मैं आपको बता दूं, ये जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन होता है ये टैक्स फ्री होता है up to 7.5 lakhs of investment per year. तो यहां पे देखिए, अप टू 12% ऑफ बेसिक, कोई भी एम्प्लॉयर यानी कि जो भी आपकी बेसिक सैलरी बन रही है, जैसे हमने यहाँ पे 8 लाख की बेसिक सैलरी निकाली, तो इसका जो टोटल 12% तक का अमाउंट है उतना टैक्स एग्जेम्पशन हो जाता है और उतना आपका ईपीएफ में सेव हो सकता है एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन के फॉर्म में। तो अगर हम इस एग्जेम्पशन को यहाँ पे ले लें तो ये बनती है हमारी 12% of 8 lakhs, that is 96,000 rupees. तो 16 लैक्स में से आपका 96,000 चला जाता है, तो आपकी ग्रॉस सैलरी बचती है 15.04 लैक्स। अब देखते हैं हम कि इसमें और फर्दर हम कौन कौन से डिडक्शंस क्लेम कर सकते हैं। तो पहले तो हम एग्जेम्पशंस की बात करेंगे, जो सेक्शन 10 के अंदर हमें एग्जेम्पशंस मिल जाते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला एग्जेम्पशन आ जाता है हमारा HRA का एग्जेम्पशन। अब ध्यान से समझिएगा कि HRA के एग्जेम्पशन हमें कैसे मिलते हैं। अब देखिए, यहाँ पे तीन क्राइटेरिया होते हैं, उनमें से तीनों क्राइटेरिया में से जो भी मिनिमम अमाउंट होता है उस पर हमें HRA का एग्जेम्पशन मिलता है। तो यहाँ पे पहला क्राइटेरिया होता है कि आपका जो एक्चुअल HRA है आपके सैलरी स्ट्रक्चर के हिसाब से, वो पहला क्राइटेरिया हो गया। दूसरा क्राइटेरिया हो गया rent minus 10% of basic plus DA, DA यानी कि डियरनेस अलाउंस। तो रेंट में से आप जब ये 10% ऑफ बेसिक प्लस DA घटा देते हैं, वो हमारा सेकंड क्राइटेरिया होता है। तीसरा क्राइटेरिया होता है 50% या फिर 40% ऑफ बेसिक प्लस DA। अगर हम मेट्रोज में रह रहे हैं, यानी कि अगर हम किराए के मकान में किसी मेट्रो सिटी में रह रहे हैं, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता या फिर चेन्नई में, तो वहां पे हमारा 50% of basic plus DA consider होता है, या फिर 40% of basic plus DA consider होता है नॉन मेट्रोज के लिए। तो इन तीनों ही क्राइटेरिया में जो भी मिनिमम अमाउंट आता है उसका हमें HRA exemption मिलता है। अब यहां पे हमने एक एजम्पशन ली है, मैंने मान लिया है कि अप टू 20% ऑफ सैलरी हम रेंट में भर सकते हैं या फिर let's say HRA का एग्जेम्पशन क्लेम कर सकते हैं। तो यहां पे मैंने एजम्पशन लिया है कि 20% ऑफ एनुअल CTC हमने HRA का एग्जेम्पशन क्लेम किया है और जनरली काफी लोग इतना HRA claim कर रहे होते हैं या फिर अपना रेंट भर रहे होते हैं up to 20% of their salary. तो ये हमारा अमाउंट आता है 3,20,000 इस केस में। अब यहाँ पे हमें एक और एग्जेम्पशन मिल जाता है, children's education allowance for up to 2 kids, और हर किड के लिए 100 रुपये पर मंथ का हमें एग्जेम्पशन मिल जाता है। तो वो एग्जेम्पशन लिया है हमने, तो ये हमारा अमाउंट हो जाता है 2400 रुपये साल का। चिल्ड्रंस का हॉस्टल अलाउंस का अप टू 2 किड्स के लिए ये भी हमें मिलता है 300 पर किड पर मंथ, तो ये हमारा अमाउंट हो जाता है 7200 का। फिर हमें मिलता है LTA का एक अलाउंस जिसे हम कहते हैं लीव ट्रैवल असिस्टेंस। किसी भी 4 साल के पीरियड में हम ये 2 बार क्लेम कर सकते हैं। और ये जो LTA का एग्जेम्पशन है ये हमें मिलता है खाली ट्रैवल एक्सपेंसेस पे, यानी कि आपका एयर फेयर है, रेल का फेयर है, या फिर आपने बाई रोड ट्रैवल किया है उसका फेयर है, उस पर मिलता है। यहाँ पे होटल के चार्जेस कवर नहीं होते हैं। तो आप ऐसे ट्रैवल को यहाँ पे कवर कीजिए जो आपने मैक्सिमम ट्रैवल किया हो, यानी कि जहाँ पे आपका सबसे ज़्यादा खर्चा किया हो। तो यहाँ पे हमने अजम्पशन ली है कि अगर कोई 4 की फैमिली है और वो बाई फ्लाइट कहीं पे जाते हैं तो हमने यहाँ पे 50,000 का एक एग्जेम्पशन ले लिया है। रीइंबर्समेंट्स भी आप कुछ क्लेम कर सकते हैं, जैसे कुछ कंपनीज में मील कूपन्स मिलते हैं या फिर इंटरनेट या मोबाइल के बिल्स भी आपके रीइंबर्स हो जाते हैं और वो पोर्शन आपके CTC के अंदर इंक्लूड कर लिया जाता है, या फिर कार की लीज कहीं पे प्रोवाइड करी जाती है। हालांकि मैंने इस केस में ये एग्जेम्पशन जीरो ही माना है क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये शायद इस तरीके के एग्जेम्पशंस नहीं मिलते हैं। फिर भी यहाँ पे अब देखिए हमने ये सारे जब अपने एग्जेम्पशंस माइनस कर लिए तो 15.04 लैक्स में से जब भी हम सारे एग्जेम्पशन माइनस करते हैं तो हमारी नेट सैलरी रह जाती है 11.24 लैक्स की। अब यहाँ पे हम बाकी के डिडक्शंस भी क्लेम कर सकते हैं। पहला यहाँ पे आ जाता है हमारा स्टैंडर्ड डिडक्शन। ये 50,000 का स्टैंडर्ड डिडक्शन है, ये सब किसी को मिल जाता है, तो यहाँ पे तो हमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। फिर सेकंड नंबर पे हमारा डिडक्शन आता है under section 24 interest on home loan, और ये हमें कितना मिल जाता है, ये हर साल हमें 2 लाख तक के इंटरेस्ट पे डिडक्शन हम क्लेम कर सकते हैं। और ये हम तब क्लेम कर सकते हैं जब हम रेंटेड आउट प्रॉपर्टी में नहीं रह रहे हैं, हम अपने घर में रह रहे हैं, तो हम 2 लाख तक के इंटरेस्ट को एज अ डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं कि हम एक सिटी में रेंट पे रह रहे हैं जिसका हम HRA claim कर रहे हैं। Let's say मैं दिल्ली में रह रहा हूँ और मेरा घर है बेंगलोर में, जिसको मैंने let out किया हुआ है। Let out का मतलब है कि मैंने उसे किराए पे दिया हुआ है, और अगर हमने बाई चांस उसको रेंट पे नहीं भी दिया हुआ है तो भी हमें एक नोशनल रेंट पकड़ना होता है to claim loss from property. तो ये जो हमारी let out property होती है इस पे हमें कैलकुलेट करना होता है लॉस ऑन that property. ये लॉस हम कैसे कैलकुलेट करते हैं? ये कैलकुलेट होता है हमारा कि जितना हमारा रेंट आ रहा है, या तो एक्चुअल रेंट आ रहा है या फिर नोशनल रेंट आ रहा है, यानी कि उस मार्केट में कितना रेंट चल रहा है अगर आपने उस प्रॉपर्टी को एक्चुअली किराए पे नहीं दिया है तो, माइनस जितना भी आपने प्रॉपर्टी टैक्स भरा पूरे साल में, माइनस 30% ऑफ रेंट, ये अज्यूम कर लिया जाता है कि आपका मेंटेनेंस में इतना खर्चा हो जाता है तो 30% ऑफ मेंटेनेंस आप उसमें से घटा देते हैं, यानी कि 30% ऑफ रेंट एज मेंटेनेंस हम उसे घटा देते हैं। फिर आपने जितना भी इंटरेस्ट भरा अपने होम लोन पे वो भी घटा दिया जाता है। तो इस कैलकुलेशन के हिसाब से अगर हमारा टोटल लॉस बनता है प्रॉपर्टी पे उसको हम क्लेम कर सकते हैं और ये लॉस भी अप टू 2 लाख तक हम एक साल में क्लेम कर सकते हैं। तो यहां पे मैंने अज्यूम कर लिया है कि हम यहां पे मैक्सिमम अगर क्लेम कर लेते हैं ये 2 लाख रुपए तक का। फिर नेक्स्ट डिडक्शन आता है हमारे पास section 80C। ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है और ये सबसे इंपॉर्टेंट है और सबसे ज्यादा पॉपुलर इन्वेस्टमेंट ऑप्शन भी होता है। तो यहाँ पे हम अप टू 1.5 लाख की इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा ये 1.5 लाख की टोटल लिमिट है। यहाँ पे जितने भी ये ऑप्शंस आ रहे हैं इनकी टोटल लिमिट अप टू 1.5 लाख है। तो हमारे पास यहाँ पे ऑप्शंस क्या क्या हैं? ईपीएफ है, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड, जो हमने पहले कंसिडर किया वो तो खाली एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन था। फिर साथ में एम्प्लॉय जो कंट्रीब्यूट करता है अपनी तरफ से जितना भी पैसा सेव करता है एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड में, वो भी हमारा section 80C के अंदर कवर हो जाता है। फिर आता है हमारा पीपीएफ यानी कि पब्लिक प्रोविडेंट फंड। जैसे कि आप किसी बैंक में जाके अकाउंट खोलते हैं, काफी लोगों के यहाँ पे कंपनीज में ईपीएफ का ऑप्शन नहीं होता है, वहां पे ज्यादा अमाउंट उनका नहीं कट रहा होता है, तो काफी लोग पीपीएफ के अंदर इन्वेस्ट करते हैं। फिर होम लोन का प्रिंसिपल भी यहाँ पे आपका कवर हो जाता है। साथ में stamp duty and registration charges जो आपने भरे हैं वो भी कवर हो जाते हैं, लेकिन वो उसी साल में कवर होते हैं जिस साल में आपने मकान खरीदा है और ये stamp duty and registration charges भरे हैं। ELSS यानी कि इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम वाले जो म्यूचुअल फंड होते हैं वो भी कवर होते हैं। यूलिप यानी कि unit linked insurance plan, life insurance का जो भी आप प्रीमियम भर रहे हैं वो भी कवर होता है। SSY यानी कि सुकन्या समृद्धि योजना, अगर आपकी कोई बेटी है तो उसके लिए आप सेविंग्स कर सकते हैं, काफी अच्छा प्रोडक्ट है, ये भी यहाँ पे कवर हो जाता है। National saving certificate, post office FD, 5 year tax saving FD, ये भी स्मॉल सेविंग स्कीम्स हैं, ये भी हमारी section 80C के अंदर कवर हो जाती हैं। अगर आप ट्यूशन फी भर रहे हैं, आपके किड्स हैं, उनकी जो भी ट्यूशन फी जा रही है वो भी यहाँ पे कवर हो जाती है। फिर NPS का section 80CCD 1A, अगर आप इस क्लॉज के अंदर नेशनल पेंशन सिस्टम के अंदर पैसा डाल रहे हैं तो वो भी हमारा section 80C के अंदर कवर हो जाता है। तो यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप जिस भी ऑप्शन के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं उसको डेफिनेटली यहाँ पे क्लेम कीजिए। और ये तो मैं समझता हूँ 1.5 लाख की पूरी लिमिट हमें एग्जॉस्ट करनी ही चाहिए, तो मैंने यहाँ पे 1.5 लाख की लिमिट ले ली है। फिर section 80CCD 1B के अंदर हम एडिशनल अमाउंट भी डाल सकते हैं NPS के अंदर, और ये हमें 50,000 का एक एडिशनल डिडक्शन मिल जाता है, तो ये भी हमें क्लेम कर लेना चाहिए आइडियली। तो मैंने यहाँ पे 50,000 का ये एडिशनल डिडक्शन ले लिया है। 80CCD 2 NPS, ये भी एक और बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्लॉज है। अगर आपका एम्प्लॉयर आपको ये ऑप्शन देता है NPS में एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन के थ्रू इन्वेस्ट करने का, तो ये भी आप ले सकते हैं। और यहाँ पे हमारा क्राइटेरिया होता है up to 10% of basic plus DA in case of private employees, और गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के केस में up to 14% of basic plus DA, और इसकी हायर लिमिट है अप टू 7.5 lakhs per annum.
तो इसकी मैंने जो कैलकुलेशन ली वो मैंने अप टू 10% ऑफ बेसिक ले ली। बेसिक था हमारा 8 लाख, तो उसका 10% हो गया 80,000 रुपये। फिर हमारा नेक्स्ट सेक्शन आ जाता है 80D health insurance premium. यहाँ पे अगर हम अपना सेल्फ, स्पाउस या फिर चिल्ड्रन का कोई हेल्थ इंश्योरेंस लेते हैं, उसका premium up to 25,000 per annum ये हम क्लेम कर सकते हैं, अगेन section 80D के अंदर। और अगर आप अपने पेरेंट्स को भी कवर करते हैं, उनकी भी हेल्थ इंश्योरेंस लेते हैं, तो उनके केस में तो आप 50,000 तक का भी कवर कर सकते हैं। तो 25 प्लस 50 आप अप टू 75,000 का भी यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे खाली 25,000 का ही अमाउंट लिया है। फिर नेक्स्ट सेक्शन आ जाता है हमारा section 80E। अगर हम हायर एजुकेशन के लिए एजुकेशन लोन लेते हैं, अपने लिए, स्पाउस के लिए या फिर चिल्ड्रन के लिए, वो भी हम यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं जो उसका इंटरेस्ट पोर्शन है, और इस पे कोई लिमिट नहीं है। तो आपका जितना भी इंटरेस्ट पोर्शन जा रहा है हायर एजुकेशन लोन के लिए, वो सारा आप यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी मैंने एक एग्जम्पशन ली है 50,000 रुपए की। फिर एक और बड़ा ही इंटरेस्टिंग सेक्शन है सेक्शन 80EEB। अगर आपने इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदा है और उसके लिए लोन लिया है तो उसके ऊपर भी इंटरेस्ट पे एक तरीके से सब्सिडी मिल जाती है। वो सारा जो आप इंटरेस्ट भर रहे हैं उसको भी अप टू 1.5 लैक्स आप हर साल यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक और क्राइटेरिया लग जाता है, ये जो आपने लोन लिया है ये फाइनेंशियल ईयर 2019-20 से लेके 2022-23 तक ही लिया होना चाहिए, तब आप इसको क्लेम कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैंने हालांकि सिर्फ 50,000 रुपए ही यहाँ पे क्लेम किया है। तो अब ध्यान से देखते हैं, ये जो हमारा सीटीसी था, एनुअल सीटीसी 16 लाख का, हमने इतने सारे डिडक्शंस क्लेम करे। अब हमारी टैक्सेबल इनकम हो गई है 4,69,400 की। हम एक बार नीचे चलते हैं और टैक्स स्लैब्स देखते हैं। आप यहाँ पे टैक्स स्लैब देख सकते हैं कि 5 लाख तक एक्चुअली कोई टैक्स नहीं लगता है। हालांकि 2.5 लाख से लेके 5 लाख तक 5% का टैक्स रेट है, लेकिन अगर हमारी ओवरऑल टैक्सेबल इनकम 5 लाख के नीचे आ जाती है तो 12,500 रुपए तक का हमें रिबेट दे देती है सरकार, और ये हमारे टैक्सेबल इनकम में से माइनस हो जाता है। तो अगर हमारी टैक्सेबल इनकम 5 लाख से नीचे आ जाती है तो टैक्स हमारा जीरो हो जाता है। तो हमारे केस में ये 4.69 लाख की टोटल टैक्सेबल इनकम आ गई है, which is less than 5 lakhs. तो अब हमारा टैक्स एक्चुअली नहीं लगेगा। तो हमने 16 लाख की इनकम पे भी यहाँ पे टैक्स जीरो कर दिया है। अब डेफिनेटली प्रैक्टिकली बहुत सारी चीजें इसमें से हो सकता है पॉसिबल ना हो किसी के लिए। तो हम एक काम करते हैं, हम देखते हैं कि हम इसमें से क्या क्या रिड्यूस कर सकते हैं। लेट से किसी ने इलेक्ट्रिक व्हीकल नहीं लिया है, मैं इसको लेट से जीरो ही कर देता हूं, या फिर एजुकेशन लोन भी किसी ने नहीं लिया है। और इनफैक्ट हम देख लेते हैं कि हमारी ये जो एनुअल सीटीसी है उसको अगर हम 15 लाख कर देते हैं तो हम कितना टैक्स सेव कर पाएंगे। ऊपर से ही स्टार्ट कर लेते हैं। हमने हालांकि एक दो चीज़ें पहले ही नीचे से जीरो कर दी हैं। तो हमारी यहाँ पे एग्जेम्पशन हो गई पहले 90,000 रुपीज़ की एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन ऑफ ईपीएफ की। फिर एचआरए हमारा यहाँ पे अगेन 20% ऑफ सीटीसी आ गया 3 लाख रुपए का, तो which is also practical. यहाँ पे बहुत छोटे ही अमाउंट्स हैं, बहुत लोग हो सकता है इसको ना क्लेम करना चाहें चिल्ड्रंस एजुकेशन अलाउंस को। लेट से मैं इसको जीरो कर देता हूँ, हॉस्टल अलाउंस को भी मैं यहाँ पे जीरो कर देता हूँ।
LTA तो हमें डेफिनेटली क्लेम कर लेना चाहिए, लोग जनरली 4 साल में 2 बार तो ट्रैवल कर ही लेते हैं। रीइंबर्समेंट्स मैंने एनीवे जीरो रखी हुई हैं। फिर स्टैंडर्ड डिडक्शन 50,000 का हमें मिलता ही मिलता है, और होम लोन का 2 लाख का अगर होम लोन आपने लिया है तो डेफिनेटली अपने इंटरेस्ट को यहाँ पे क्लेम कीजिए, और अगर नहीं लिया है, आप घर खरीदने का सोच रहे हैं तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे टैक्स बेनिफिट मिलेगा। 1.5 लाख की ये जो लिमिट है 80C में, ये हमें डेफिनेटली क्लेम करनी चाहिए। CCD 1B में ये भी हमें जनरली क्लेम करना चाहिए। NPS में अगेन 75,000, अगर आपका एम्प्लॉयर आपको ये ऑप्शन नहीं दे रहा है तो आप उनसे पूछ सकते हैं कि क्या वो ये ऑप्शन आपको दे सकते हैं। फिर हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम यहाँ पे 25,000 का है। लेट से मैं अपने पेरेंट्स के लिए भी यहाँ पे ले लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मेरी जो टैक्सेबल इनकम बन रही है वो 5,10,000 रुपये बन रही है, तो मुझे खाली 10,000 रुपये यहाँ पे रिड्यूस करने हैं। तो एक्चुअली मैं अपना हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ा सकता हूँ, मैं पेरेंट्स के लिए भी अपना हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम भर सकता हूँ। तो क्यों ना मैं इसको 50,000 रुपये यहाँ पे कर दूँ। तो अब देखिए अगेन मेरी यहाँ पे लेस देन 5 लैक्स की टैक्सेबल इनकम आ गई है, फिर से मेरा जो टैक्स है वो जीरो हो जाता है। तो देखा जाए तो 14-15 लाख तक तो हम काफी आसानी से अपना टैक्स जीरो कर सकते हैं। अब ऑफ कोर्स हर कोई शायद यहाँ पे टैक्स अपना जीरो नहीं कर पाएगा, क्योंकि हो सकता है किसी ने होम लोन लिया हो, किसी ने ना लिया हो, किसी ने अपनी 80C की इन्वेस्टमेंट्स पूरी की हो, किसी ने ना की हो, हो सकता है एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन ऑफ NPS ये अवेलेबल उनके पास ना हो। लेकिन हमें एटलीस्ट ये जो मेजर मेजर लाइन आइटम्स हैं ये पता चल गए तो हम अपना मैक्सिमम टैक्स सेव तो कर सकते हैं ओल्ड रेजीम में। अब हम बात करेंगे new regime की। अब यहाँ पे हम पहले अगर टैक्स स्लैब्स देखें new regime में तो आप रियलाइज करेंगे ये जो टैक्स रेट्स हैं ये new regime में ओल्ड रेजीम के कंपैरिजन में कम है। वहां पे हमारा 10 लाख के ऊपर ही 30% का ब्रैकेट लग जाता है, यहाँ पे हमारा जो 30% का ब्रैकेट है ये 15 लाख की ऊपर की इनकम पे लग रहा है। और साथ में जैसे वहां पे अप टू 5 लाख कोई टैक्स नहीं लगता है, यानी कि टैक्स हमारा जीरो हो जाता है, इस केस में up to 7 lakhs of taxable income में टैक्स हमारा जीरो हो जाता है। तो अब हम यहां पे भी कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे कि आखिर कितने लेवल ऑफ इनकम तक हमारा टैक्स जीरो हो सकता है आफ्टर क्लेमिंग ऑल डिडक्शंस। तो चलिए यहाँ पे हम पहले टॉप पे चलते हैं। तो हमने पहले यहाँ पे एनुअल CTC 15 lakh रुपए का ही डाल लिया, just to have a comparison. तो यहाँ पे देखते हैं कि हमारे पास कौन कौन से डिडक्शंस या फिर एग्जेम्पशंस अवेलेबल हैं। बेसिक सैलरी हमारी इस केस में हो गई 7.5 लैक्स की। अब यहाँ पे अगेन हमें एग्जेम्पशन मिल जाता है EPF of employers contribution का up to 12% of basic, rule exactly same है जस्ट लाइक ओल्ड रेजीम। तो यहाँ पे हमें 90,000 रुपीज तक का एग्जेम्पशन मिल सकता है। तो ये चीज हमारे पास new regime के अंदर भी अवेलेबल है। इसके बाद हम एक बार नीचे चलते हैं, आप ध्यान से देखिए अब हमारे पास ये जितने भी एग्जेम्पशन थे ये कुछ भी अवेलेबल नहीं है। खाली रीइंबर्समेंट्स, ये जो हमने बात की थी ये अवेलेबल हो सकते हैं प्रोवाइडेड आपकी कंपनी इस तरीके के रीइंबर्समेंट्स देती है। मैंने अपने एग्जांपल में ये अभी जीरो ही पकड़ा है। तो अगर आपको ये रीइंबर्समेंट का ऑप्शन मिलता है आपकी कंपनी में तो ये आप अपनी एग्जम्पशन डाल सकते हैं। ये एक्सेल का कैलकुलेटर का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। चलिए और नीचे चलते हैं। अब हमारी नेट सैलरी आ गई है 14.10 लाख। यहाँ पे हमारे पास ज़्यादा डिडक्शन के ऑप्शन है ही नहीं।
यहाँ पे अब हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन क्या निकल के आता है, स्टैंडर्ड डिडक्शन है हमारे पास 50,000 का, यहाँ पे भी हमारे पास अवेलेबल है जैसे कि ओल्ड रिजीम के अंदर अवेलेबल था। फिर ये section 24, 80C, 80CCD1B, ये सब कुछ अवेलेबल यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे अब हमारे पास सीधा ऑप्शन निकल के आ रहा है NPS of employer contribution, यानी कि 80CCD2। तो अगर आपका एम्प्लॉयर ये आपको ऑप्शन देता है तभी आप इसको क्लेम कर पाएंगे। हालांकि मैंने यहाँ पे एजम्पशन ले ली है 75,000 रुपीज़ की, तो यानी कि हमारी जो टैक्सेबल इनकम आ रही है यहाँ पे वो 12.85 लैक्स आ रही है। वहां पे हमने ओल्ड रिजीम में देखा था अगर हम अपनी सारी डिडक्शंस क्लेम कर लेते हैं तो हमारी काफ़ी कम टैक्सेबल इनकम हो जाती है, 5 लाख से नीचे आ जाती है और टैक्स एक्चुअली हमारा जीरो हो जाता है। 15 लाख के केस में अगर हम बहुत सारी डिडक्शंस क्लेम कर रहे हैं तो ओल्ड रिजीम हमारे लिए बेटर हो जाती है definitely from tax saving point of view. Definitely अगर आप ज़्यादा इन हैंड सैलरी चाहते हैं तो आपके लिए न्यू रिजीम भी बेटर हो सकती है। तो ये तो हमें चॉइस लेनी पड़ेगी कि हम न्यू रिजीम पे जाना चाहते हैं या फिर ओल्ड रिजीम पे जाना चाहते हैं। अब एक पॉइंट यहाँ पे रह गया, न्यू रिजीम के अंदर हम ये भी देखना चाहेंगे कि टैक्स हमारा जीरो कितनी इनकम तक आखिर हो जाता है। आप इसमें देखिए सारे परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन लगा के देख सकते हैं, हालांकि मैंने ये कैलकुलेट कर लिया था। मैं इसको 8 लाख अगर 40,000 रुपये कर देता हूं अपनी एजम्पशंस के हिसाब से, तो देखते हैं हमारा टैक्सेबल इनकम कितनी आ जाती है। देखिए अब हमारी टैक्सेबल इनकम आ गई है लेस देन 7 लैक्स, 6.97 लैक्स यहाँ पे आ गई है। तो यहाँ पे अब हमारा टैक्स जीरो हो जाएगा अगर हमारी 8.4 लैक्स की इनकम है और साथ में हम अपने सारे डिडक्शन भी क्लेम कर लेते हैं। तो ये हमने ओल्ड रिजीम और न्यू रिजीम का प्रॉपर कंपैरिजन देख लिया कि मैक्सिमाइज हमारी कैसे हो सकती है टैक्स सेविंग्स दोनों ही केस में। लेकिन ओल्ड रिजीम में हमारे पास एक दो तरीके और हैं जिससे हम अपनी मैक्सिमाइज कर सकते हैं टैक्स सेविंग्स। मान लीजिए हमने घर खरीदा है, उसके लिए हमने लिया है joint home loan. Let's say मैंने अपनी वाइफ के साथ एक जॉइंट होम लोन लिया है, तो हम दोनों के दोनों अलग अलग प्रिंसिपल और इंटरेस्ट का कंपोनेंट डिडक्शन में क्लेम कर सकते हैं, तो हमारी दोनों की ही टैक्स सेविंग्स यहाँ पे हो जाएंगी। दूसरा टिप कि मैं HRA और होम लोन दोनों को ही कंसिडर कर सकता हूं अपने डिडक्शन और एग्जेम्पशन के अंदर। कैसे? बस यहाँ पे एक ही क्राइटेरिया है कि ये जो दोनों घर हैं ये अलग अलग सिटीज में होने चाहिए। तो अगर मैं एक सिटी के अंदर रह रहा हूं, let's say मैं अगर गुड़गांव के अंदर रह रहा हूं और वहां पे मैं रेंट पे रह रहा हूं और मेरा जो मकान है जिसको मैंने खरीदा हुआ है वो पुणे में है या फिर मुंबई में है, किसी और शहर में है, तो उसको मैं let out property की तरह यूज कर सकता हूं और ये जो मैं घर में रह रहा हूं इसका मैं HRA deduction claim कर सकता हूं। टिप नंबर 3, अगर हम अपने पेरेंट्स के साथ रह रहे हैं और let's say वो घर हमारे पेरेंट्स के नाम पे ही है, तो हम अपने पेरेंट्स को भी रेंट पे कर सकते हैं। Let's say हमारे पेरेंट्स रिटायर्ड हैं, उनकी कोई इनकम नहीं है, तो उनकी इनकम दिखाई जा सकती है। आप जो भी रेंट उनको पे कर रहे हैं तो वो उनकी इनकम हो जाएगी, रेंटल इनकम हो जाएगी। और मान लीजिए आप 30% ब्रैकेट में हैं और वो 10% ब्रैकेट में आ जाते हैं, फिर भी आपकी 20% की टैक्स सेविंग तो हो ही जाएगी। अब यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट सवाल आता है कि क्या हम ये न्यू रिजीम और ओल्ड रिजीम के अंदर स्विच कर सकते हैं? तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, अगर आप सैलरीड क्लास हैं, सारी इनकम आपकी सैलरी से आती है, आप ITR 1 file करते हैं, उस केस में आप न्यू रेजीम और ओल्ड रेजीम में हर फाइनेंशियल ईयर में कभी भी स्विच कर सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ आपकी किसी भी टाइप की बिजनेस इनकम है, let's say आप प्रोफेशनल सर्विसेज देते हैं, आप एज अ फ्रीलांसर काम करते हैं, या फिर आपका कोई बिजनेस है, बिजनेस इनकम वाले लोगों के पास सिर्फ एक ही बार ऑप्शन है स्विच करने का। तो यानी कि अगर आपने ओल्ड रेजीम से न्यू रेजीम में स्विच कर लिया है तो आप वापस से स्विच नहीं कर पाएंगे। इसके साथ साथ न्यू रेजीम अब डिफॉल्ट रेजीम भी हो चुकी है, तो अगर आप ओल्ड रेजीम सेलेक्ट करना चाहते हैं तो वो आपको जब आईटीआर फाइल करेंगे उस टाइम पे सेलेक्ट करके उसके बाद आईटीआर फाइल करना पड़ेगा। अब इस टॉपिक से रिलेटेड जो भी आपके सवाल हैं वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम उनको यूट्यूब शॉर्ट्स और इंस्टाग्राम रील्स में कवर करने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ। I am sure उनको भी टैक्स सेविंग ऑप्शन से रिलेटेड कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगी। और इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे से सब्सक्राइब करके अपने फोन में बेल आइकन प्रेस करके साथ में ऑल पे भी जरूर क्लिक कर लीजिएगा, जिससे आपको लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए।